कि अज़िए कि हलो बच्चों स्पीजी क्लासेज में आप सभी का स्वागत है आपके बोर्ड पेपर में पांच नंबर का जीवन परिचय आता है और अपकी बार जो जीवन परिचय आएंगे वो अलग से आएंगे जो हर साल पूछा जाता आपकी बार वो नहीं पूछी कुछ जीवन परिचय डाल रहे हैं उनको आप लोग देख लेना जिसे आपको फैदा मिले जीवन परिचय हैंदी साहित ऐसे लिखिए हिंदी साहित गगन के सूर्य महा कभी सूरदास के जीवन के विशे में निश्चित रूप से कुछ भी नहीं कहा जा सकता अंता साच तथा किवदंतियों के रा आधारपन निम्लिखी तत्यों का पता लगाया गया है कि डाक्टर हरिसरण सर्मा के मता नुसार सूर का जन्म सन 1488 इसबी के आसपास मतुरा से आगरा जाने वाली सडग पर इस्थित रूनकता हना रेडु का नामक अस्थान के निकट साही नामक ग्राम को माना जाता है ऐसे लिखो ये सारस्थ ब्रामभड थे प्रारंभ में रामभक्त थे किन्त बाद में स्वामी बलभाचार से दीच्छा लेकर क्रणभर्ति में लीन हो गए सूर ने वलभाचार की याग्या से क्रणचरित्र का गान किया सूर को कुछ लोग प्रत्विराच चौहान के समकालिन चंदर बरदाई का वनसद मानते हैं सूर अंधे थे जनमांध थे अथवा बाद में अंधे हुए इस विसे में बिद्वानों में मतभेद है परन्त अब पुष्ट प्रमाणों के आधार पर उनकी जनमांधता प्रमाणी तो हो चुकी है यानि वो जनमांध थे हना सन 1583 सभी में उनका परलोक वास हो गया अब आगे रचनाएं लिख दो बस हो गया काम रचनाएं लिखना कि सूर सागर सूर सारावली तथा साहित लहरी बस इतनी इतने वड़ा जीवन परिच्छे आपको लिखना है अगला डारिये तुलसी दास हम इसी वीडियों सब आठ डाले दे रहे हैं तुलसी दास अब हैटिं के आकास की देदी प्यमान नचत्र महा कवी तुलसी के जन्मकाल तथा अस्थान के विशे में भिद्वानों में मतभेद हैं अन्ता और बाय साच्छों तथा लोक कथाओं के आधार पर इनके विशे में इतना पता चलता है कि इनका जन्म सर 1532 सभी अभी हमां 57 साल जोड़ तो विक्रम सवमत बन जाई यनि सवमत 1589 विक्रम में बांदा जिले के राजापुर गाओं में हुआ था गोसाई चरित के अनुसार तुलसी का जन्म सवमत 1554 विक्रम और सन 1497 सभी में हुआ था लेकिन लिखना ये कही है आपको हना इनके जन्मस्थान के विशे में भी वि तुलसी की माता का नाम हुलसी तता पिता का नाम आत्मा राम दुबे था कहते हैं जन्म लेते ही तुलसी दास रोए नहीं उनके मुख से राम निकला इस कानल पिता ने इनका नाम राम बोला रख दिया इनका जन्म अद्भुत मूल नचत्र में हुआ था अता असुम जान क माता पिता ने बालक को मुनिया नाम की दासी मुनिया नाम की दासी को दे दिया हना मुनिया नामक दासी ने ही बच्पन में इनका पालन पोस्ड किया कुछ बड़ा होने पर मुनिया ने यह बालक महात्मा नरहर दास को सफ दिया हना नरहर दास जी ने इन्हें पाला पोसा और सिच्छा दी ब्याकरण तता वेदान तादी की सिच्छा इनों ने कासी जाकर सेस सनातन नामक आचार से प्राप्त की तुलिसिदा जी का विवा दीन बंद पाठक की पुत्री रतना वली से हुआ एक दिन पतनी की फटकार सुनकर वे संसार से विरक्त हो गए और घरद्वार छोड़ कर रामभक्त में लीन हो गए कासी में असी घाट पर संवत 1680 बिक्रम सन 1623 सी सवी में इनोंने पंच भोतिक शरीर को त्याग यार था इनकी मरत्ति हो गए हरा रचनाय रामलला नहेचू वैराग संदीपनी रामाग्या प्रसन जानकी मंगल रामचरित मानस पारवती मंगल गीता वली भिने पत्रिका शिरीक्रण गीता वली बरवय रामान दोहा वली तथा कविता वली इस तरह से जीवन परिचे आप लोग लिखना अब आजो रस खान रस खान का जीवन परिचे हैडिंडार दो हरा शिरीक्रण के अनन्य उपासक सरस काब के निर्माता कभिवर रस खान वास्तों में ही रस की खान थे उनका संपूर्ण काब भी रस की खान है रस खान का असली नाम सैयद इबराहिम था बाद में वह अश्ड़ो धर्म सुईकार कर लेने पर इनका नाम रस खान पड़ गया रस खान का पूरा जीवन अन्धकार के गर्त में छिपा है अब तक इनके विशे में इतना पता चला है कि इनका जन्म सन 1533 सीशवी के आसपास हुआ था वे दिल्ली के पठान थे कुछ विद्वानों ने इन्हें पिहानी का निवासी बताया है किन्त इस विशे में कोई पुष्ट प्रमान उपलब्द नहीं है रसखान की प्रेमवाटी का नामक पुस्तक के निवन लिखित दोहे से प्रतीत होता है कि ये किसी बादसाह के वंस से संबन्दी थे देख गदर हित साही भी दिल्ली नगर मसान और चिनही बादसाह वंस की ठसक छाणी रसखान कहते हैं कि रसखान को किसी इस्तिरी से प्रेम हो गया था किन्त उस इस्तिरी ने इन्हें अपमानित कर दिया इस कारण इन्हें वैराग्य हो गया तब इन्होंने गोसाई विठ्ठल नाथ से दीच्छा लेकर वैसडव धर्म सुईकार कर लिया तबीस इनका नाम रसखान हो गया सन 1618 इसवी में इनका देहां तो हो गया प्रेम वाटिका अब रचनाय है एटिंग डारो प्रेम वाटिका तथा सुजान रसखान यह के बाद बच्चों बिहारी लाल है एटिंग डारो जीवन परिच्छे है हना रीत काल के महान कलाकार महाकव बिहारी काजन मसन 1603 इसवी में गौालियर के निकट बसवा गोबिंद पूर नामक गाउं में हुआ था हना वे यह मथुरा के चौबे थे पिता का नाम कैसा राम था आठ वर्स की आयू में इनके पिता इन्हें अपने साथ और अच्छा बुंदेल खंड ले गए इनके गुरु आचार के सौदास थे बिहारी का बच्पन और अच्छा में भीता युवा वस्ता मेवे अपनी ससुराल मतुरा जाकर रहने लगे थे किन्दु ससुराल में उचित सम्मान ना मिलने के कारण ये वहां से कन्नोज के राजा मिर्जा जे सिंग के दरबार में चले गए यहां उन्हें प्रयात सम्मान मिला कहते है कुछ समय राजा अपनी छोटी रानी के प्रेम पास में बधे हुए थे वे राजकाज की सबचिंता छोड़कर हर समय महल में पड़े रहते थे तब बिहारी ने राजा के पास एक दोहा लिखकर भेजा क्या कि नहीं पराग नहीं मदुरमधू नहीं विकास इकाल अलिकली ही सो बिधेव आगे कौन हवाल इस दोहे ही ने राजा की आखे खोल दी किसकी जैसिंग की आखे वे ठीक से राज की देखभाल करने लगे दरबारी जीवन में बिहारी को बहुत सम्मान मिला कहा जाता है कि राजा जैसिंग बिहारी को प्रतेग दोहे की रचना पर एक स्वर्ण मुद्रा यानि असरफी पुरुसकार देते थे असर 1663 इसवी में इस महा कविका परलोक वास हो गया रचना हेडिंग डारो बिहारी की एक मातर रचना है बिहारी सत्साई अब चो इसके बाद जीवनी आती है सुमित्रा नंदन पंत जीवन पर चे हेडिंग डारो प्रकत के अनन प्रेमी सिरी सुमित्रा नंदन पंत का जर्म 21 माई सन 1922 में अलमोडा जीले के कौसानी नामग गाउ में हुआ था इनके पिता पंडित गंगाज त्पंत धार्मिक ब्रामड थे वे कौसानी राज के कोसा देत था अच्छे जमिदार थे जर्म के 6 गंटे बाद ही उनकी माता सरस्वती देवी का देहान तो हो गया था हना इस कारण इनका पारन पोसर उनकी बुआ ने किया पंत जी की प्रारमिक सिच्छा अलमोडा में हुई कासी जैनराड स्कूल से मैट्रिक की परिच्छा पास की और इंटर में काले छोड़ कर असयोग आंदोलन में सम्मीलित हो गए पंत जी को कविता में बच्पन से ही विशे सुरुच थी सन 1956 इसवी में उत्तर प्रदेश सरकार ने इन्हें एक लाग रुपए के भारती ज्यानपीट पुरुषकार से सम्मानित किया पंत जी जीवन भर अविवाहित रहे इनका बेक्तित बड़ा प्रभाव साली था बिसाल ललाट चमकीली आखे घुमराले बाल सांत मुद्रा और भाविक प्रकृत के मेल से इनका बेक्तित अत्यनत आकर सक हो उठा था पंत जी ने हिंदी साहित सम्मेलन की लंबे समय तक सेवा की कुछ दिर आकास मारी में भी काम किया भारत सरकार ने इने पद्म भूसर से अलंक्रित किया था और सन 1997 इसवी में सरस्वती के इस अनन्य पुझारी का स्वर्गवास हो गया रचनाय, लोकायतन, वीडा, पल्लो, गुंजर, ग्रंती, युगांत, युगवाणी, ग्राम्या, युगपत, उत्तरा, अतिमा, कला, और भूढा, चाद, चिदंबरा, तथा सिल्पी अगला जीवन परिच्चा है महादेवी वर्मा का जीवन परिचे हाइडिंग डारे कहीं वीडियों में सारा तयार हो जाएगा वेदनर्ति सूसरी महादेवी वर्मा का जन्मसन 1907 इसवी में फरुखा बादनगर में होली के दिन हुआ था इनके पिता सिरी गोविंद प्रसाद वर्मा एक अच्छे बिद्वान थे इनकी माता हेमरानी भी अच्छी बिदुसी थी केवल नो वर्ष की अवस्था में ही इनका बिवा रूप नरण सिंग के साथ हो गया था बिवा के बाद एमय तक सिच्छा प्रात की संगीत और चित्रकला में इनकी विशेश रूच थी आप प्रयाग महिला विद्या पीठ में प्रधाना चार्या रहीं तता उपकुलपती पद पर भी आसीन रही उत्तरप्रदे सरकार ने इन्हें विधान परसत की सदस्या नियुक्त कर सम्मानित किया भारत के राख्ठ पती ने इन्हें पदम सरी की उपाद से सुसूभित किया हिंदी साहित सम्मेलन ने इन्हें नीरजा पर 500 रुपेय का सेकसरिया पुरुसकार तथा यामा पर 1200 रुपेय का मंगला प्रसाथ पारी तोसिक देकर सम्मानित किया पति द्वारा परित्यक्ता होने के कारण इनका जीवन वेदना में रहा इनके साहित में भी इसी वेदना की टीस है इन्होंने चांद रामक पत्रिका का संपादन भी किया इन्हें ग्यानपीट पुरुसकार से भी सम्मानित किया गया 11 सितंबर 1987 को महादेवी जी का स्वरगवास हो गया महादेवी जी का आधुनिक हिंदी साहित के निर्माताओं में विशेस कर छायवादी कम्यों में विशेस रथान है इनकी प्रमुक काविकरतिया नीहार रस्म नीरेजा सांधिगी दीव सिखा और यामा है इसके बाद बच्चों आते हैं राम नरेश त्रिपाठी जीवन पर्चेव हना हिंदे के ख्यात प्रात कभी राम नरेश त्रिपाठी का जन्मसन 1889 सभी में जौन पूर जिले में कोईरी पूर नाम गाउं में हुआ था यह जात के ब्रामः थे इनके पिता पंडित रामदत त्रिपाठी भगवस भक्त ब्रामः थी त्रिपाठी जी इसकूल में अधिक नहीं पढ़े किन्त स्वाध्याय और देशाटन से इन्होंने असाधन ग्यान प्रात कर लिया था भारतिय ग्रामों से तिरपाठी जी को विशेश प्रेम और सहनबूत थी हिंदी साहित परशद की इतिहास परशद के आप सभापति रह चुके हैं रचनाएं मिलन, पथिक, स्वपन, मानसी, कविता कौमुदी, ग्रामगीत तथा इसके बाद बच्चों आते हैं, माखनलाल चतुरवेदी जीवन परिचे शिरी माखनलाल चतुरवेदी का जन्म हमध प्रदेश के होसंगाबाद जन्पद में बाबाई नामक गाउ में सन 1889 समी में हुआ था इनके पिता का नाम पंडित नंद लाल चतुरवेदी था गाव की पाट साला में प्राथमिक सिछा प्रात कर घर पर ही संस्कत गुजराती बंगला और अंगरेजी भासावों का अध्यन किया कुछ दिन अध्यापकर है, सर 1913 इसवी में इन्हे प्रभा नाम प्रभा नाम की प्रसित पत्रिका का संपादन नियुक्त किया गया देश प्रेम की भावना इनके हिर्दे में कूट कूट कर भरी थी गड़े संकर विद्यार्थी का संपर्क मिला तो उनसे प्रेणा प्रात कर ये राष्टी आंदोलनों में भाग लेने लगे कई बार जेल यात्रा की है भारत और भारती संसकत से इन्हें असीम प्रेम था जिसकी जलक इनके संपूर्ण काव में दिखाई पड़ती है इसी करण इन्हें एक भारती आत्मा के नाम से भी पुकारा जाता था इन्होंने हिंदी साहित सम्मेरल के अधचपत को भी सुसोभित किया सागर भी सुविद्याले ने इन्हें डिलिट था भारत सरकार ने पद्म भूसर की उपाद से अलंकिर्ट किया सन 1968 इसमी में इनका परलोक वास हो गया इतने जीवन परिचे में जरूर आपका फज जाएगा बार बार वीडियो को देखना आपके दिमाख में फीट हो जागा धन्यवाद बच्चों वीडियो को लाइक करो शेर करो कमेंट करो जिससे आप जो है हाई स्कूल में 90 परशम उपर आपकी नमबर है यूपी टाप कहलावा धन्यवाद